हेलो, आज का हमारा टॉपिक है suchak, अम्ल, क्षारक, धातु कार्बोनेट का अम्ल के साथ क्रिया, धातु, धातु ऑक्साइड के क्षारक के साथ क्रिया, अम्ल और क्षारक आपस में कैसे क्रिया करते हैं, आयनीकरण। इन सभी टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं आज एक ही वीडियो में, ठीक है। अगर आप मेरा पहला वीडियो नहीं देखे हैं भाग एक इस यूनिट का, तो आप पहले जाकर उसको अम्ल और क्षार को अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले थोड़ा सा जानकारी अम्ल और क्षार के बारे में। जो एच टू ओ होता है ये क्या है, जल है ना। जल कैसा होता है, उदासीन होता है। उदासीन होने का कारण ये है कि यहाँ जब ये टूटता है, ये रिवर्सिबल अभिक्रिया होगा, दोनों तरफ से काम करेगा। जब एच टू ओ को तोड़ेंगे, जल अपघटन कराएंगे, तो H positive के फॉर्म में टूटेगा और OH निगेटिव के फॉर्म में टूटेगा। अब देखिए बात यहाँ पर ये आती है कि हमको पता है कि अम्ल जो होता है वो क्या होता है, H positive देता है, मतलब H positive जो देता है उसी को हम अम्ल बोलते हैं, और जो OH निगेटिव देता है उसको हम क्या बोलते हैं, क्षार, ठीक है। तो ये देखो, ये हाइड्रोजन से जो ये बना है अम्ल और क्षार, वो किससे मिलकर बना है, जल से। तो जाहिर सी बात है जल में क्या प्रेजेंट है, H positive भी प्रेजेंट है और OH निगेटिव भी प्रेजेंट है। तो ये दोनों एक दूसरे के प्रभाव को क्या कर देगी, कम कर देगी या नष्ट कर देगी, जिससे, जिसके कारण ये कैसा हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि जल कैसा है, उदासीन है, ठीक। अब चलिए चलते हैं suchak. तो सबसे पहले हम ये जानें कि suchak क्या है। suchak कहने का मतलब यह है कि जो हमको सूचना प्रदान करे उसको क्या बोलेंगे, suchak. अगर परिभाषा के रूप में देखें तो किसी विलयन की प्रकृति जानने के लिए, किसी भी विलयन की प्रकृति जानने के लिए कुछ पदार्थों का उपयोग किया जाता है, कुछ पदार्थों का उपयोग किया जाता है जिसे क्या बोलते हैं, suchak. अब किसी विलयन की प्रकृति कहने का मतलब यह है कि वो विलयन जो लिया गया है वो अम्ल है या क्षार है या उदासीन है, यह जानने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, suchak का। अब कैसे जानेंगे भाई, suchak जो होगा या तो कलर चेंज करेगा, ठीक है, कलर चेंज के द्वारा हम suchak के द्वारा किसी भी पदार्थ की अम्लीयता और क्षारीयता को मापेंगे या जानेंगे, है ना। कुछ ऐसे होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं suchak जिसका गंध के द्वारा हम लोग जानकारी लेते हैं, है ना, गंध में परिवर्तन द्वारा हमको सूचना मिलती है, ऐसे को हम क्या बोलते हैं, गंधीय suchak या फिर ऑल्फैक्टरी indicator इंग्लिश में उसको बोला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जिस suchak की बात करेंगे वो कलर चेंज वाला होगा, ठीक है, जो कलर चेंजेस करके हमें किसी ली गई पदार्थ की अम्लता और क्षारीयता को देखने में वो काम करेगा। तो यहाँ पे जो suchak होगा वो दो प्रकार से होगा, पहला जो होगा प्राकृतिक suchak और दूसरा कृत्रिम suchak. प्राकृतिक suchak जो प्रकृति से मिलेगी, इसको आप घर पर भी इसका प्रैक्टिकल कर सकते हैं, ये सभी हमको आसानी से मिल जाएगी। गुड़हल है, है ना, लाल गुलाब है और हल्दी, ये आप घर पर इनका प्रैक्टिकल करके ये जान लेंगे कि जो पदार्थ है, जिस भी पदार्थ का आप क्या करोगे, टेस्ट करोगे कि वो पदार्थ जो है अम्ल है कि क्षार है, इसको अगर आपको जानना है तो क्या करोगे, इन लिए गए पदार्थ का पेस्ट बना लेना, और पेस्ट बनाने के बाद उस लिए गए पदार्थ पे उसकी विलयन के रूप में एक आध दो बूंद डाल के देखना कि वो कौन सा कलर चेंज कर रहा है, जिसके, जिससे आपको पता चल जाएगा कि वो अम्ल है कि क्षार है, है ना। तो इससे ये आप घर पे कर सकते हो, ये आपकी प्रैक्टिकली वाली चीज़ है। बताने वाली चीज़ ये है, कृत्रिम suchak जो आर्टिफिशियल होती है, जिसको वैज्ञानिकों ने बनाया है, ठीक है। पहला है फिनोप्थेलिन। तो आपको पता, देखो कई लोग बच्चे तो देखे नहीं होंगे और कुछ को तो पता ही नहीं होगा, पहली बार सुन रहे होंगे कि फिनोप्थेलिन क्या है। फिनोप्थेलिन भी एक suchak है, ठीक है। ये क्या होता है, कलरलेस होता है, इसका जो कलर होता है वो मतलब कलर ही नहीं होता है, इसमें कलरलेस होता है, ठीक है। उसके बाद मेथिल ऑरेंज है, मेथिल ऑरेंज जो होता है कुछ फीका लाल कलर का होता है, ठीक है। उसके बाद मेथिल रेड, ये गहरा लाल होता है, ठीक। अब आइए जानते हैं कि इन सब का प्रयोग जब हम अम्ल, क्षार और उदासीन की पहचानने के लिए करेंगे तो कैसा कलर शो करेगा, ठीक है। तो ये देखिए इस डायग्राम के माध्यम से मैं आपको समझा देता हूँ। इधर जो दिखा है वो फिनोप्थेलिन जो कि रंगहीन होता है, कलरलेस होता है। इधर है मेथिल ऑरेंज जो कि लाल कलर का होगा और इधर मेथिल रेड जो कि गहरा लाल कलर का होगा। ये देखो इधर जो है पदार्थ है, पदार्थ की मतलब अम्ल है, ये क्षार है और ये उदासीन है, ठीक है। अगर कोई मान लो पदार्थ लेते हैं, मान लो यहाँ पे कोई क्या लिए हम लोग पदार्थ लिए, इस पदार्थ में फिनोप्थेलिन की क्या डालें, कुछ बूंदे डालें, इस पदार्थ पे फिनोप्थेलिन की क्या डालें, कुछ बूंदे डालें, तो वो कैसा होगा, यदि मान लो वो रंगहीन है, यदि वो मान लो रंगहीन है तो हम क्या क्या जानेंगे उससे, हम ये जानेंगे कि वो कौन सा है, वो अम्ल है। यदि वो पदार्थ रंगहीन है, अगर फिनोप्थेलिन की कुछ बूंदे डाले और वो बिना मतलब कलर चेंज ही नहीं करेगा, वो अपना कलर चेंज ही नहीं करेगा, तो क्या जानेंगे कि वो पदार्थ कैसा है, अम्ल है, या उस पदार्थ में क्या प्रेजेंट है, एसिड अम्ल प्रेजेंट है, ठीक है। यदि वो पदार्थ गुलाबी कलर का देता है, पिंक इसी को बोलते हैं ना, पिंक, यदि वो पदार्थ गुलाबी कलर का हो जाता है मतलब समझ जाएंगे कि उस पदार्थ में क्या प्रेजेंट है, क्षार, एल्कली प्रेजेंट है, क्षार, ठीक है। मतलब वो पदार्थ कैसा है, उसकी प्रकृति कैसी है, क्षार है। यदि वो रंगहीन होता है तो या तो अम्ल होगा या फिर वो कैसा होगा, उदासीन होगा, ठीक है, क्योंकि उदासीन भी कलरलेस होता है फिनोप्थेलिन indicator डालने पर। suchak को इंग्लिश में indicator बोलते हैं। दूसरा जो लेते हैं indicator suchak लेते हैं वो मेथिल ऑरेंज लेते हैं, जो कि हल्का लाल कलर का होता है। यदि हम कोई पदार्थ लिए, यदि हम कोई पदार्थ लिए और उस पर कुछ बूंदे मेथिल ऑरेंज की डालें तो यदि उसका कलर क्या हो जाए, लाल हो जाए, यदि उसका कलर लाल हो जाए, वैसे तो लाल ही होगा, ठीक है, तो वो कैसा होगा, वो अम्ल होगा। वो क्या होगा, अम्ल, मतलब उस प्र, उस पदार्थ की प्रकृति कैसी हो जाएगी, लाल होगी। यदि उस पदार्थ का कलर जो है ऑरेंज कलर का हो रहा है, मतलब हम समझ जाएंगे कि उस पदार्थ की प्रकृति कैसी है, क्षार है, ठीक है। यदि ऑरेंज कलर होता है तो क्या जानेंगे उससे कि वो पदार्थ में क्या प्रेजेंट है, क्षार है। यदि उस पदार्थ का कलर क्या हो जाए, पीला हो जाए, तब हम उसको क्या जानेंगे कि उसमें क्या प्रेजेंट है, उदासीन, मतलब उसमें प्रेजेंट, मतलब कहने के मतलब उस पदार्थ की प्रकृति कैसी है, उदासीन है, ठीक है। येलो कलर होने पर उस पदार्थ की प्रकृति कैसी हो जाएगी, उदासीन हो जाएगी। यदि देखो ये सभी विलयन के रूप में लेना है, क्योंकि जो भी अम्ल और क्षार होता है ना, वो अम्ल का अपघटन मत सॉरी अम्ल का बोलता हूँ, जल का अपघटन कराने पर ही क्या होता है, वो H पॉजिटिव और OH निगेटिव देता है, है ना। तो ये सभी जो है जलीय विलयन में ही काम करेगा। अब मेथिल रेड की बात करें तो मेथिल रेड गहरा लाल कलर का होता है। यदि किसी पदार्थ में मेथिल रेड की कुछ बूंदें डालें तो उसका कलर यदि लाल हो जाता है, मतलब समझ जाना उसमें क्या प्रेजेंट है, अम्ल। यदि कोई पदार्थ लिए हैं और उसका कलर यदि पीला होता है तो हम समझ जाएंगे कि वह उस पदार्थ में क्या प्रेजेंट है, क्षार, या उस पदार्थ की प्रकृति कैसी है, क्षारीय है। यदि उसका कलर फिर से क्या हो जाए, लाल हो जाए तो क्या प्रेजेंट है, या क्या उसमें बोला जाए तो कौन सी प्रकृति की होगी वो, उदासीन प्रकृति। तो यहाँ पे एक चीज गौर करने वाली बात है, क्या गौर करने वाली बात है, अम्ल और उदासीन का देखो आप, अम्ल और उदासीन का, या आप फिनाप्थेलिन लिए हो और मेथिल रेड की बात करें तो अम्ल और उदासीन में जो कलर होगा वो सेम होगा, ठीक है, कलर होगा वो सेम होगा। किसमें, यदि हम फिनाप्थेलिन ले और क्या लें, मेथिल रेड की बात कर रहे हैं, ठीक है, ठीक। तो इस प्रकार से आपको याद, ये सब प्रैक्टिकली चीज़ है, प्रैक्टिकल करोगे तो ये सब चीज़ें होती है कि कौन सा कलर क्या चेंज करेगा कौन सी suchak लेने पर, ठीक है। तो ये कुछ याद रखने वाली बात है। चलो नेक्स्ट, अगला जो देखते हैं, अम्ल और क्षारक धातुओं के साथ कैसे क्रिया करते हैं। तो अम्ल और क्षार का धातु के साथ क्रिया, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्या धातु है क्या अधातु है, सब पता वैसे होगा, है ना। धातु वही जो क्या होती है, चमकदार होती है, आघातवर्धनीय एवं तन्य होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, धातु बोलते हैं। अधातु कैसी होती है, भंगुर होती है, नाशवान होती है, ठीक है, विद्युत की क्या होती है, कुचालक होती है, ये सभी है। तो यदि हम अम्ल का यदि हम अम्ल का धातु के साथ क्रिया कराएं तो क्या बनता है, लवण बनता है। लवण को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, salt बोलेंगे, ठीक है। और वही salt यानी नमक है ना, NaCl एक लवण है, नमक, ठीक है। तो जो लवण होगा उसकी प्रकृति कैसी होगी, तो लवण की जो प्रकृति होती है वो या तो अम्ल भी हो सकती है, या फिर वो क्षार भी हो सकती है, या फिर वो उदासीन। मतलब लवण की प्रकृति तीनों प्रकार की हो सकती है, लवण की प्रकृति तीनों प्रकार की हो सकती है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। तो जब हम अम्ल की क्रिया धातु के साथ कराएं तो लवण बनेगा प्लस क्या बनेगा, हाइड्रोजन अणु बनेगा, ठीक है। तो चलिए इसको उदाहरण के माध्यम माध्यम से समझते हैं। HCl hydrochloric अम्ल एक acid है, ठीक है। AQ कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि AQ मतलब एक्वस, एक्वस मतलब जलीय विलयन। जहां आपको AQ दिखाई दिए मतलब समझ जाना कि जो लिया गया पदार्थ है वो कैसा है, जलीय विलयन है। S अगर आपको लिखाई दिखाई दिए, S लिखा हुआ, तो आप समझ जाना कि ये सॉलिड है, ठोस है। AQ लिखे तो विलयन, S लिखे तो सॉलिड। अगर G आपको लिखा मिले G तो समझ जाना वो गैस है, ठीक है। उस पदार्थ की जो लिया गया पदार्थ या तत्व है उसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी, अगर G है तो गैस, S है तो सॉलिड। अगर AQ लिखा है या फिर L लिखा है तो AQ और L दोनों का मतलब होता है लिक्विड विलयन, ठीक है।
चलिए, तो यदि HCl की क्रिया जिंक सल्फ जिंक के साथ करें, ठीक है, जिंक क्या है, एक धातु है, तो और HCl क्या है, अम्ल, तो अम्ल HCl की क्रिया जिंक के साथ कर रहे हैं तो ZnCl2 मतलब जिंक क्लोराइड बन रहा है, ठीक है, तो जिंक क्लोराइड एक लवण है, ठीक है, salt है, और क्या बन रहा है, और हाइड्रोजन अणु बाहर हो रहा है, ठीक है, हाइड्रोजन अणु बाहर हो रहा है। उसी प्रकार यदि हम क्षार की क्रिया धातु के साथ करें तो क्या बनता है, लवण बनता है, प्लस क्या बनता है, इसमें भी हाइड्रोजन अणु बनेगा। फॉर एग्जाम्पल सोडियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं, NaOH, ये क्या है, क्षार है, ये भी AQ मतलब एक्वस लिक्विड फॉर्म में लिया गया है इसको। तो NaOH sodium hydroxide की क्रिया जिंक के साथ करते हैं, जिंक एक धातु है, जिंक के साथ करते हैं तो ये क्या बनाता है, सोडियम जिंकेट बनाता है, Na2ZnO2 है ना, Na2ZnO2, ये भी एक्वस फॉर्म में होगा, लिक्विड फॉर्म में होगा, और क्या बना रहा है, H2 क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, बाहर जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा होगा सामने में टू, इधर टू, इधर है ना, तो वो सभी क्या है, इसको आपको संतुलित करना पड़ता है। यहाँ पे समीकरण पहले से संतुलित है, ठीक है, अगर आपको नहीं दिया रहता है तो उसको संतुलित करना पड़ता है। समीकरण संतुलित करने, करने का मतलब यह है कि आपको दोनों तरफ के जो मान है वो क्या होने चाहिए, बराबर। अब देख लो यहाँ पे इधर देखो सामने में दो लगे हैं, कहने का मतलब यह है कि वो हाइड्रोजन का भी दो है और क्लोरीन का भी दो है, ठीक है, दोनों का दो है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन दो, तो इधर देखो हाइड्रोजन दो है, हाँ दो है। क्लोरीन देखो इधर क्लोरीन दो है, मतलब इधर भी होना चाहिए क्लोरीन दो, हाँ दो है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होता है, इस प्रकार से हमको समीकरण को क्या करना पड़ता है, संतुलित करना पड़ता है। देखो इधर जिंक है, एक है, तो जिंक इधर कितना है, एक है, सामने में कुछ नहीं है तो एक है, ठीक है। इस प्रकार से हमको समीकरण को क्या करना पड़ता है, संतुलित करना पड़ता है। अब बात करते हैं धातु कार्बोनेट का अम्ल के साथ। धातु कार्बोनेट कहने का मतलब यह है कि धातु के साथ यदि कार्बोनेट CO3, carbonate मतलब CO3, CO2 रहता है तो उसको क्या बोलते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, यदि CO3 मतलब कार्बोनेट। तो यदि धातु के साथ CO3 जुड़ा रहेगा तो उसको क्या बोलेंगे, धातु कार्बोनेट। तो धातु कार्बोनेट का या फिर धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट, धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट मतलब हाइड्रोजन कार्बोनेट मतलब HCO3, इसको बाइकार्बोनेट भी बोल सकते हो। तो धातु कार्बोनेट या धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट का अम्ल के साथ क्रिया होगा तो क्या बनाएगा, लवण बनाएगा, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा, प्लस जल बनाएगा, ठीक है। ये सभी तीनों चीजें बनेंगी। कार्बन डाइऑक्साइड का सूत्र होता है CO2, जल का होता है H2O। अब उपरोक्त समीकरण को हम या उपरोक्त क्रिया को हम समीकरण के रूप में देखते हैं। तो सबसे पहले Na2CO3 मतलब सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, जो कि S मतलब सॉलिड फॉर्म में है। उसके बाद इसका अम्ल के साथ HCl के साथ क्रिया करा रहे हैं, इसका सोडियम का, सोडियम कार्बोनेट का अम्ल के साथ क्रिया कराने पर क्या बनता है, NaCl, जो कि क्या है, salt है, लवण है। और क्या बना रहा है, H2O मतलब जल बना रहा है, और क्या बना रहा है, CO2, तो CO2 gas बाहर जा रही है। अगर आपको कहीं पर ऐसा एरो का सीन दिखाई दे ऐसे ऊपर की तरफ, मतलब समझ जाना वो गैस ऊपर की ओर जा रही है, या ऊपर की ओर मतलब कहने का मतलब ये है कि गैस निकल रही है, ठीक है।
उसके बाद जो नीचे में दिया है वो सोडियम बाइकार्बोनेट है, ये N A H C O three sodium bicarbonate, ये भी सॉलिड फॉर्म में लिया गया है। इसका भी एच सी एल के साथ क्रिया कराते हैं, अम्ल के साथ क्रिया कराते हैं तो लवण बनेगा N A C L plus H two O बनेगा, जल बनेगा और सी ओ टू जो गैस है वो रिलीज होगी, ठीक है। तो ये आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट चलते हैं, अधातु ऑक्साइड का क्षारक के साथ क्रिया। अधातु ऑक्साइड कहने का मतलब यह है कि धातु पहले लेते थे, अब अधातु लेंगे, ठीक है। अधातु तो पता होगा, अधातु के साथ यदि ऑक्सीजन जुड़ा है तो उसको क्या बोलेंगे, धातु के ऑक्साइड, अधातु के ऑक्साइड, ठीक है। तो अधात्विक ऑक्साइड मतलब अधातु कोई तत्व लेंगे उसके साथ ऑक्सीजन जुड़ा रहेगा, है ना, उसके साथ क्या जुड़ा रहेगा, ऑक्सीजन जुड़ा रहेगा, तो वो हो जाएगा अधात्विक ऑक्साइड के साथ यदि हम क्षारक का क्रिया कराते हैं तो भी क्या बनेगा, लवण बनेगा, प्लस क्या बनेगा, जल बनेगा, एच टू ओ। देखो यहाँ पे हम क्या लिए हैं, सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड का सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करके सोडियम सल्फाइड तथा जल बनाती है। अभी देखो ये क्या हो गया आपका सल्फर डाइऑक्साइड SO2, जो कि गैस फॉर्म में है, जी है मतलब क्या है वो गैस फॉर्म में है। इसका क्रिया NaOH, sodium hydroxide क्या है, क्षार है, ठीक है। तो हम ये देखो सल्फर क्या है, अधातु है, और अधातु के साथ कौन जुड़ा है, ऑक्सीजन, तो इसको हम क्या बोलेंगे, अधातु, अधातु ऑक्साइड बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो सल्फर डाइऑक्साइड है उसका क्रिया NaOH sodium hydroxide के साथ करेंगे तो क्या बनेगा, सोडियम सल्फाइड Na2SO3 ये बनाएगा, जो कि एक्वस फॉर्म में मतलब लिक्विड फॉर्म में है ये, ठीक है। तो ये बना लेगा आपका sodium sulphide plus H2O जो लिक्विड फॉर्म में है वो बनेगा, वो भी बनेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका अधातु ऑक्साइड का क्षारीय या क्षारक के साथ क्रिया। नेक्स्ट जो है हमारा अम्ल और क्षार का आपस में क्रिया। अभी तक तो आपने ये देखा कि अम्ल का धातु के साथ क्रिया, क्षारक का धातु के साथ क्रिया, ठीक है, ये सभी जाने। लेकिन अब, अब हम ये जानते हैं कि यदि अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करे, यदि अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करे तब क्या होगा। देखो अम्ल और क्षार यदि आपस में क्रिया करते हैं तब भी क्या बनता है, लवण प्लस जल बनता है। क्या बनेगा, लवण प्लस जल, salt और वाटर बना लेगा। अब देखिए यहाँ पर HCl क्या है, अम्ल है, ठीक है, NaOH का है, ये भी, ये क्षार है, ठीक है। तो HCl ये एक्वस फॉर्म में है और ये भी एक्वस फॉर्म में है, ठीक, मतलब दोनों का जलीय विलयन लिए, दोनों का क्या लिए हैं, जलीय विलयन लिए हैं। तो जब हम HCl और NaOH का आपस में क्रिया कराते हैं तो क्या बनता है, NaCl, जो कि क्या है, लवण है, जो कि क्या है, लवण है, salt है, ठीक है। और क्या बन रहा है, और क्या बन रहा है, H2O बन रहा है, क्या बन रहा है, H2O।
नेक्स्ट, अब देखो आयनीकरण क्या है। आयन कहने का मतलब यह है जब कोई पदार्थ टूटता है ना तो वो पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज के रूप में टूटता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, आयन। और यही क्या कहलाता है, यही क्रिया जो है हमारी क्या कहलाती है, आयनीकरण कहलाती है। चलिए थ्योरी में क्या लिखा पढ़ते हैं। अम्ल एवं क्षारों के जलीय विलयन के व्यवहार को समझने के, समझने का प्रयास समय समय पर कई वैज्ञानिकों ने किया। अम्ल और क्षार का जलीय विलयन को समझने का प्रयास वैज्ञानिकों द्वारा करता रहता है ना, वो प्रैक्टिकल करते रहते हैं। तो स्वीडन के वैज्ञानिक आर्नियस ने, स्वीडन के वैज्ञानिक आर्नियस ने सन अठारह सौ चौरासी में अपने अवलोकन के आधार पर कहा कि अम्ल और क्षारों में कुछ विशिष्ट गुण होते हैं। आर्नियस के अनुसार ये बोलता है आर्नियस कि अम्ल एक ऐसा अणु है, अम्ल एक ऐसा अणु है जो कि जलीय विलयन में धनावेशित हाइड्रोजन मतलब H पॉजिटिव देगा, ठीक है, तथा एक ऋण आवेशित आयन हाइड्रोक्सिल आयन देगा, OH निगेटिव देगा, ठीक है। देखो भाई, इसको तो मैं पहले बता चुका हूं आर्नियस के अनुसार कि जो H पॉजिटिव देगा, जिसका जल अपघटन कराने पर H पॉजिटिव देगा वो क्या होगा, अम्ल होगा, और जो OH निगेटिव देगा, जो जल अपघटन कराने पर OH निगेटिव देगा वो क्या होगा, वो होगा क्षार। किसके अनुसार, इस, इस परिभाषा को किसने दिया है, आर्नियस नामक वैज्ञानिक ने दिया है, ठीक है। यही बोल रहा है कि यदि कोई ऋण आवेशित हाइड्रोक्सिल आयन OH निगेटिव देता है, मतलब हम जान जाएंगे कि वो क्या है, क्षार है। ये आयन उपरोक्त क्रियाकलाप द्वारा विद्युत चालन के लिए उत्तरदायी है। देखो H two S O four sulphuric अम्ल, H two S O four क्या है, एक अम्ल है, H two S O four क्या है, अम्ल है, इसका नाम है सल्फ्यूरिक अम्ल। यदि H two S O four को तोड़ते हैं या इसका जल अपघटन कराते हैं तो यहाँ पे देखो टू एच पॉजिटिव के रूप में टूट रहा है कि नहीं टूट रहा है। जो एच पॉजिटिव देता है वो अम्ल होता है, तो S, H two S O four क्या हो जाएगा, अम्ल हो जाएगा, क्योंकि ये टू एच पॉजिटिव दे रहा है, एच पॉजिटिव दे रहा है, ठीक है। उसी प्रकार कैल्शियम हाइड्रोक्साइड C A O H two को देखो, यहाँ पे कैल्शियम टू पॉजिटिव दे रहा है और ओ एच निगेटिव दे रहा है, मतलब ये क्या हो जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ओ एच क्या हो जाएगा, क्षार हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्षार, क्योंकि यहाँ पे ओ एच निगेटिव निकल रहा है। समझ में आया? तो इन दोनों का यदि जल अपघटन कराएंगे तो ऊपर वाला एच पॉजिटिव दे रहा है, मतलब H two S O four ये अम्ल है, नीचे वाला ओ एच निगेटिव दे रहा है, मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड वो क्या हो जाएगा, क्षार हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करिए, लाइक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक, और कमेंट जरूर कीजिए अगर कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है तो।